सुरक्षा और शक्ति दोनों में सीधा संबंध है और टेक्नोलॉजी दोनों की ही की ड्राइवर है। आज हमें बात करनी है India's combat air teaming system, air teaming system जिसको हम CATS भी कहते हैं। अब इससे क्या फायदा होने वाला है और है क्या ये सिस्टम? यहां से Prelims और मेंस दोनों की इंपॉर्टेंट डायमेंशंस बनती हैं। जो भी क्वेश्चंस के डायमेंशन है मैं उस पर हाईलाइट करता हुआ चलूंगा। सबसे पहले इस हेडलाइन को देखिए, HAL working on manned unmanned air combat air teaming system. तो सबसे पहले आपको इसका मतलब समझा देते हैं ये है क्या। वर्ड को जरा ब्रेक कर लीजिए। HAL को तो आपको पता होगा, सरकारी उपक्रम है, Hindustan Aeronautics Limited. Combat air teaming system तो कॉम्बैट के लिए है एयर टीमिंग। अब एयर टीमिंग का मतलब क्या है? क्या हवा में कोई टीम बन रही है? अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो आप सही हैं कि गलत हैं? आप सही हैं। अब जरा देखिए, इंट्रोडक्शन करते हैं। सबसे पहले तो ये आपको दिख रहा होगा CATS warrior, ये एक्चुअली इस combat air teaming system का एक कंपोनेंट है। अब ये है क्या? जैसे आपने देखा होगा कि एक हमारा फाइटर जेट वो कॉम्बैट वाले जोन में जा रहा है फाइट करने, और अपने कॉम्बैट के लिए वो क्या रखता है, उसके साथ कुछ मिसाइल्स अटैच होंगी। क्या हो अगर हमारे इस फाइटर जेट के साथ ऐसे और अलग-अलग तरह के ड्रोन्स साथ में चलें, तो यानी कि एक टीम एयर में चल रही है। एक होगा मेंड, यानी कि जैसे कि आपका तेजस, रफेल। तो अगर हमने इस टीमिंग सिस्टम को सक्सेसफुली अचीव कर लिया, जबकि मैं आपको बता दूं इसका मॉडल तैयार हो चुका है, अभी आपको पता लगेगा कि किस तरीके से काम कर रहा है, डेमो भी हुआ है। अब मुद्दा यह है कि अगर एक तेजस के साथ हमारे पास करीब मान लीजिए 24 साथ में ड्रोन्स भी चल रहे हैं और वो ड्रोन्स अपनी अटैक की क्षमता रखते हैं, सर्वेलेंस की क्षमता रखते हैं, तो आपको नहीं लगता कि अब जो हमारा पायलट है वो कम समय में ज्यादा कारगर साबित होगा, ह्यूमन एरर की संभावनाएं कम हो जाएंगी और लाइफ पर जो थ्रेट है वो भी कम हो जाएगा। क्योंकि दुश्मन की टेरिटरी के अंदर जाकर अगर मारना है तो ऐसे में आपको ये नहीं है कि हमारे फाइटर जेट को ही वहां पर जाना होगा। फाइटर जेट कंट्रोल करेगा, वो मैंड है और साथ में अनमैंड व्हीकल्स हैं, वो कंट्रोल करेगा और वो इनके थ्रू इनको फॉरवर्ड भेजकर और वहां पर वो अटैक कर पाएगा। यानी कि प्रिसीजन भी होगा अटैक में, सर्वेलेंस भी होगा, लाइफ पर जो थ्रेट है वो बच जाएगा और एरर होने की क्षमता भी बच जाएगी। तो यानी कि चार पॉइंट तो इंपॉर्टेंस के अभी आपको पता लग गए। अब जरा इसको हम डिटेल में जानते हैं। अब जरा ये सीक्वेंस देखिए, यहां पर आपको दिख रहा है ये फाइटर जेट, तो एग्जाम्पल के तेजस रफेल का हम यहां पर इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी HAL DRDO मिलकर तेजस पर एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, यानी कि मॉडल उन्होंने बना दिया। Now they want to actually change the internal configuration of electronics, क्योंकि कंट्रोल करना होगा ना इन सभी कंपोनेंट्स को भी। अब जरा इसके आसपास देखिए क्या चल रहा है। तो आसपास आप देखेंगे CATS infinity high altitude pseudo satellite, तो साथ में एक सैटेलाइट चल रही है, यानी कि ये एटमॉस्फेरिक सैटेलाइट है, यानी कि भारत मतलब हमारे एटमॉस्फेयर में ही हम इस सैटेलाइट को रोम अराउंड करा सकते हैं whenever our fighter jet is are actually moving around. तो यानी कि सर्वेलेंस बेटर हो जाएगी, यहां पर देखिए ये आपको एंटी एफ एयरफेड वेपन मिल रहा है यहां पर। अब मैं इसके डिटेल में भी जाने वाला हूं। C A T S warrior loyal wingman UCAV. अब यहां पर आपको कई सारे ड्रोन्स मिलेंगे। इसमें जो सबसे बड़ा ड्रोन आपको दिख रहा है वो ये है, जिसको लॉयल wingman या हमारी टर्म में सी, यहां पर हम वॉरियर भी कह रहे हैं, ठीक है। और साथ में आपके ये छोटे ड्रोन्स भी आपको दिख रहे होंगे। तो मैं आपको बताऊं, हमारी आर्मी ने अभी एक्सपेरिमेंट के तौर पर एक साथ 75 ड्रोन यानी कि 75 ड्रोन्स को एक मैन्ड एयरक्राफ्ट के थ्रू कंट्रोल करते हुए, मतलब एक स्वार्मिंग वे में, राइट, वो प्रदर्शित कर चुका है, ठीक है। अब हमें इनकी कैपेसिटी पर काम करना है। अब इसको बनाया, बनाया किसके द्वारा जा रहा है, तो एक्चुअली एच ए एल का प्रोजेक्ट है, लेकिन इसमें जो कंपोनेंट्स हैं वो डिफरेंट जो हमारी, अ, ऑर्गेनाइजेशंस हैं उसके थ्रू आ रहे हैं। जैसे कि इसमें एंगेज है N A L, national aeronautics limited laboratory है, किसकी, सी एस I R के अंतर्गत आती है। डी आर डी ओ है और एन आर टी, एन आर टी है न्यू स्पेस रिसर्च टेक्नोलॉजी। मेरा ये मानना है कि जब कोई चीज बहुत ज्यादा चर्चा में होती है, मतलब कुछ नया होने वाला होता है, तो UPSC वहां पर क्या करती है, मैच द फॉलोइंग करके क्वेश्चन पूछ लेती है। हेडक्वार्टर से भी क्वेश्चन Prelims में पूछे हुए हैं। तो अगर मैं आपसे कहूं एच ए एल का हेडक्वार्टर कहां है, तो पता होगा आपको बैंगलोर है। एन ए एल का कहां है, वो भी बैंगलोर है। डी आर डी ओ का कहां है, बैंगलोर है क्या, नहीं, ये दिल्ली है। तो डी से डी आर डी ओ, डी से दिल्ली। और एन आर टी मैं आपको बता दूं, ये एक प्राइवेट कंपनी है, ये एक स्टार्टअप है एन आर टी। तो स्टार्ट, इसका भी हेडक्वार्टर कहां पर है, बैंगलोर है। तो तीन तो हो गए, ये बैंगलोर ही, बस एक यहां पर ये डी आर डी ओ दिल्ली में है। तो ये चारों मिलकर इनके सब सिस्टम्स कंपोनेंट को बना रहे हैं, जिससे कि भारत के पास ये क्षमता आ सके। टारगेट है कि 2024-2025 तक इसको कंप्लीट कर दिया जाएगा। अगर आपसे बेनिफिट्स के बारे में पूछा जाए, यानी कि स्टेटमेंट बना दे which of the following are considered as benefits of the C A T S system, या फिर मेंस में एक क्वेश्चन बना दे जिसमें आपको शॉर्ट नोट लिखना हो, तो आपके पास कुछ पॉइंट्स होने चाहिए। तो देखिए पहला पॉइंट है एटमॉस्फेरिक सैटेलाइट। अभी आपको दिखाई थी ना एटमॉस्फेरिक सैटेलाइट, यानी कि काम क्या करेगी, सैटेलाइट का काम क्या होता है, वो ट्रांसमिशन के काम आती है, राइट। तो ऐसे में जितने भी ये कंपोनेंट हैं आपके यूसीएवीज, इनको मदरशिप के साथ कनेक्ट करने में रियल टाइम डेटा वहां से मदरशिप के पास आए, मदरशिप से जो डायरेक्शन जा रहे हैं वो इन यूसीएवीज के पास जाएं, जिससे कि ये वैसे काम कर सके जैसे हमारा पायलट चाहता है। तो इसके लिए हमें क्या चाहिए, ये सैटेलाइट चाहिए, राइट। तो सर्वेलेंस के भी काम आएगी। नाउ साथ में प्रिसीजन स्ट्राइकिंग हो जाएगी, क्योंकि अब केवल हम उस फाइटर जेट पर डिपेंडेंट नहीं है, अब हमारे पास अदर यूसीएवीज भी होंगे, right. Unmanned combat aerial vehicle, ये यूसीएवी की फुल फॉर्म है। आसान भाषा में ऐसा ड्रोन जो कि मारक क्षमता भी रखता हो, राइट। तो ह्यूमन एरर, लाइफ थ्रेट ये कम हो जाएगा, अभी आपको बताया था। साथ में सिचुएशनल अवेयरनेस, अब ये एआई वाला फैक्टर भी कहा जा रहा है। मैं आपको बताऊं, जब इस आइडिया का शुरुआत हुई थी ना, तो ओरिजिनल आइडिया यही था कि हमारे पास AI enabled autonomous aerial subsystems होने चाहिए। आप कहेंगे तो टेक्निकल सी बात बता दी आपने, आसान भाषा में बताता हूं।
अब सोचिए कि अगर हमारे बॉर्डर पर से लद्दाख रीजन में, ठीक है, autonomous AI enabled aerial vehicles घूम रहे हैं, ठीक है, यानी कि हमारे ड्रोन्स घूम रहे हैं और एआई इनेबल्ड हैं। अगर हमने उसमें कॉन्फ़िगरेशन सेट करी हुई है कि भाई इस मतलब this is how you are going to identify the enemy, यानी कि दुश्मन की पहचान इस आधार पर की जाएगी। हालाँकि वो पहचान कैसे करेंगे और क्या हम इसका इस तरीके से इस्तेमाल करेंगे वो अलग बात है, लेकिन दुश्मन की आपने पहचान कर ली कि भाई आप पहले आप मैसेज देंगे, फिर कुछ इंडिकेशन होंगे, उसके बाद आप खुद ही दुश्मन को भगाने का कार्य करेंगे। तो यानी कि जो ह्यूमन एक्चुअली इंटरफेरेंस है या डिपेंडेंस है बॉर्डर सिक्योरिटी में, वो कम हो जाएगी अगर हमारे पास ये सक्सेसफुली हम कर लेते हैं। और इस पर ऑलरेडी काम चल रहा है, इसी के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। तो यानी कि सिचुएशनल अवेयरनेस होगी, यानी कि वो यूसीएवीज खुद ही अवेयर होंगे कि क्या खतरा है और फिर खुद ही वो एनिमी को टारगेट कर सकेंगे। तो आपको ही लगता है एक फेनोमेनल एक्चुअली स्टेप होगा ये, तो हमारी जो एयर कॉम्बैट, अ, जो कैपेसिटी है वो नेक्स्ट लेवल हो जाएगी। नाउ डिजाइन एंड डेवलपमेंट पर बात करते हैं, शुरुआत कहां से हुई। सबसे पहले तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने शुरुआत की एक डीआईओ, डिफेंस इनोवेशन ऑर्गेनाइजेशन। अगर आपसे पूछ लिया जाए ये डीआईओ है क्या, कौन से डिपार्टमेंट के अंडर आता है, क्योंकि UPSC इस तरीके से क्वेश्चन पूछ लेती है। तो देखिए डीआईओ इस वजह से बनाया गया कि भारत जो है दुनिया के सबसे बड़े डिफेंस इंपोर्टर्स में से एक है। इतना बड़ा हम रक्षा क्षेत्र का आयात करते हैं, तो हमारे यहाँ डिफेंस इकोसिस्टम हमें बनाना है। इसका मतलब ये होता है कि अगर मान लीजिए डीआरडीओ चाहे कि भाई हम इतनी सारी मिसाइल्स को खुद बनाना है, अब हम टोटल डिपेंडेंस को कम करना चाहते हैं, लेकिन उसके लिए हमें केवल ऐसा ही थोड़ा ना डिजाइन ही करना है या रिसर्च ही करनी है। रिसर्च करा, डिजाइन बनाया आपने, लेकिन आपको छोटी-छोटी चीजों की जरूरत पड़ती है। कितने छोटे-छोटे कंपोनेंट होते हैं, क्या हर चीज स्क्रैच से डीआरडीओ जिम्मा ले ले बनाने का, तो क्या वो फिजिबल होगा? नहीं, राइट। तो इस वजह से हमारे यहाँ ऐसी कंपनियां भी आए, प्राइवेट सेक्टर में भी आए, जो कि डिफेंस के लिए जो चीजें जरूर-, जरूरी होती हैं वो बनाने लग जाएं, राइट। तो अगर छोटे-छोटे कंपोनेंट सभी हमारे देश में बनने लग जाएंगे, आपको नहीं लगता कि ऐसे में डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग तब जाकर हमारे यहाँ बूस्ट होगी? तो इसी के लिए ये इनिशिएटिव लिया गया था, इनोवेशन फॉर डिफेंस एक्सेलेंस, इसको आईडीएक्स कहते हैं, और इसको चलाता कौन है? डीआईओ। अब मैं एक ऑप्शन आपको देता हूं, मैं कहता हूं कि defence innovation organisation is a government department under defence ministry. तो बताइए स्टेटमेंट ट्रू है कि फॉल्स है? मैं कह रहा हूं कि ये एक्चुअली अलग से डिपार्टमेंट बनाया गया है अंडर डिफेंस मिनिस्ट्री। ये स्टेटमेंट ट्रू है कि फॉल्स है, बताइए जल्दी कमेंट्स में। मैं आपको बता दूं, अगर आप कह रहे हैं ट्रू तो ये एक्चुअली है फॉल्स। अब देखिए जरा ऑफिशियल वेबसाइट गवर्नमेंट की, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंडर डिपार्टमेंट है डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन, ठीक है, डिपार्टमेंट तो ये है। अब इस डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस प्रोडक्शन ने एक कंपनी बनाई है, नॉन प्रॉफिट कंपनी है, कंपनीज एक्ट के तहत बनी है, उसको हम कह रहे हैं डीआईओ। और जो आईडेक्स मैं आपको बता रहा हूं, राइट, ये आईडेक्स इनिशिएटिव है, मेजर प्रोग्राम है इस डीआईओ का, ठीक है। तो ये तो एक कंपनी हो गई जिसको इस हमारे डिपार्टमेंट ने बनाया, ये खुद एक डिपार्टमेंट नहीं है।
बात समझ में आई? तो आई थिंक अब अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप गलत नहीं करेंगे। इसका पर्पस क्या है कि स्टार्टअप्स हमारे यहाँ बूस्ट हो, जिससे नई नई कंपनीज हमारे यहाँ ये सारे कंपोनेंट्स बनाने लग जाएं। अब जब ये आईडेक्स प्रोग्राम करा गया तो इसमें जीतकर दो स्टार्टअप्स आगे आई, उनमें से एक थी न्यू स्पेस रिसर्च टेक्नोलॉजी। इसने ये आइडिया दिया कि भाई हम ऐसे ऑटोनोमस ये यूसीएवीज का इस्तेमाल कर सकते हैं, एक मदरशिप होगा उसके साथ हमारे यूसीएवीज चलेंगे, कैपेबिलिटी नेक्स्ट लेवल हो जाएगी। तो इन्होंने आइडिया दिया था, एचएएल ने कहा तुमने आइडिया दिया, अब हम इसको बनाते हैं कंसेप्ट कि एक्चुअली ये होगा कैसे, एचएएल के पास एक्सपर्टीज है। अब new generation autonomous aerial platform इन्होंने कहा, दो बेनिफिट, एक तो बैटल फील्ड में हम डोमिनेट कर पाएंगे, राइट। जैसे कि अब जाहिर सी बात है, अब एक फाइटर जेट नहीं है, अब कितने सारे यूसीएवीज हैं, और ऐसे में कुछ यूसीएवीज तो हम तैयार करेंगे केवल सुसाइड के लिए। अब आप कहेंगे सुसाइड की बात क्यों कर रहे हो सर? अरे मतलब ये हुआ कि अगर हमें दुश्मन की टेरिटरी में अंदर जाकर सबक सिखाना है तो हमारे फाइटर को जाने की जरूरत नहीं है, हमारे पायलट को जाने की जरूरत नहीं है, हम सेट कर देंगे उस यूसीएवी को, उसको कहा जाएगा पहुंच जाइए वहां, तो वो पहुंच जाएंगे वहां और फट जाएंगे वहां। तो कहने का मतलब है हम बैटल फील्ड को डोमिनेट कर पाएंगे, राइट। और अगर फाइटर जेट पर अटैक होगा तो ऐसे में ये यूसीएवी तैयार रहेंगे अटैक को अपने ऊपर लेने के लिए, क्योंकि अनमैंड है ना ये, तो ड्रोन से ये तो, तो आपको नहीं लगता कि हम डोमिनेट कर पाएंगे। साथ में कंट्रोल होगा इनसाइड एनिमी टेरिटरी, जो आपको बताया अभी दुश्मन की टेरिटरी के अंदर। तो दो बेनिफिट तो आपको ये पता लग गए। नाउ एचएएल ने एक्चुअल प्लान एक्चुअली रखा और उसको कहा ये हम कहेंगे इसको CATS। अब जरा CATS का ये, ये आपको दिख रहा होगा ड्रोन। साथ में कहा गया कि ये तो हम बनाएंगे, कॉम्बैट के लिए तो बनाना ही है, साथ में दो और बनाने हैं हमको, एक तो कार्गो के लिए, एक रोटरी के लिए। आप कहेंगे कार्गो के लिए कैसे? जरा ये देखिए, ये एक, अ, यू कैन से कॉन्सेप्ट है कि कार्गो वाला जो, अ, यूएवी होगा वो इस तरीके से होगा, क्योंकि हमें कार्गो को इधर से उधर ले जाना है डिफेंस के लिए। और रोटरी जो कहा गया आरयूएवी, अनमैंड रोटरी, तो ये है रोटरी, यानी कि हेलीकॉप्टर की तरह दिखता है लेकिन इसमें इंसान की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो दिस इज रोटरी। तो ये नेक्स्ट प्लान है हमारा इस पर जाने का। ये वाला जो इनके मॉडल्स हैं तैयार हो चुके हैं, अभी मैं इसके बारे में आपको दिखाने वाला हूं। अच्छा, डिटेल में जाने से पहले आपके लिए इंफॉर्मेशन, UPSC Civil Services Exam में मेरिट लिस्ट में जाना है, ऑप्शनल पर पकड़ बनानी होगी। पीएसआर ऑप्शनल जिन लोगों का है या जिनका रुझान है, 500 मार्क्स में 300 प्लस स्कोर करने हैं, तो PSR optional live classes start हो रही हैं 18 अगस्त से। I am going to take this batch, first time यहां पर लाइव होने वाला है। तो त्यागी लाइव कोड यूज करेंगे तो आपको ये डिस्काउंट मिल जाएगा, अभी ये डिस्काउंट चल रहा है। GS Foundation Batch Tyagi Live use करेंगे, एट ट्रिप, एटीन ट्रिपल नाइन में आप एनरोल कर सकते हैं। लास्ट अपॉर्चुनिटी समझिए, क्योंकि नेक्स्ट ईयर देना है आपको, तो अभी तो स्टार्ट करना ही पड़ेगा, जिससे कि दिसंबर जनवरी तक आप में कॉन्फिडेंस आ जाए, चाहे वो कॉन्सेप्ट को लेकर हो, चाहे वो आंसर राइटिंग को लेकर हो, हर एक चीज़ पर यहाँ पर ध्यान दिया जा रहा है। शशांक त्यागी फॉर यू, आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, ट्विटर पर। टेलीग्राम में स्पेसिफिकली करंट की ओरिएंटेशन कैसी आपकी होनी चाहिए, क्या चीज़ आप मिस कर देते हैं, उस पर रोज़ एक क्विज होती है।
अब back to our topic. Now आपको यहाँ दिख रहा होगा तेजस, तो पर्पस ये है कि इसको हमें चेंज करना पड़ेगा इनके अंदर के इलेक्ट्रॉनिक्स को, जिससे कि कोऑर्डिनेट कर पाए। इसके लिए अलग से बजट एलोकेट हो चुका है 400 करोड़। अभी एच ए एल इसको कर रही है और कहा जा रहा है कि नेक्स्ट वाले फेज में जब फाइनल फेज होगा तब जो आई ए एफ का अलग से फंड है उसको भी इसमें इन्फ्यूज किया जाएगा, यानी कि इंडियन एयरफोर्स फर्दर इसमें इन्फ्यूज करेगी फंड को। अब यहाँ पर कुछ आपको अभी मैंने जो कंपोनेंट्स दिखाए थे मदरशिप के साथ जो चल रहे थे, C A T S Warrior, C A T S Alpha, C A T S Hunter, C A T S Infinity. C A T S का तो मतलब यह है कि ये एक ही कॉम्बैट एरियल टीम के पार्ट हैं। अब ये U A Vs हैं, अनमैन्ड एरियल व्हीकल हैं, ड्रोन है। ड्रोन से आपके दिमाग में केवल वो नहीं आना चाहिए वो शादी वाला ड्रोन कि अच्छा वो इमेजरी के लिए है, नहीं, ये है ड्रोन, असली drone, you can say combat के लिए ड्रोन। तो ये है जैसे C A T S Warrior। अब जरा ये देखिए, सी ए टी एस जो वॉरियर है ये रिलीज कर सकता है 24 अल्फा एस ड्रोन्स को। ये आपको दिख रहा है, इसी के साथ अटैच हैं, ये देखिए 24 आपको दिख रहे होंगे, अल्फा एस यहां पर लिखा है। तो सोचिए, यानी कि एक चल रहा है और 24 अलग से निकाल दिए। तो मुझे बताइए दुश्मन को हम कंफ्यूज भी कर सकते हैं, अटैक भी कर सकते हैं, सर्वेलेंस भी कर सकते हैं। तो ये क्षमता है इसकी। Now swarm of 75, 75 drones को एक साथ एक कोऑर्डिनेशन में, एक कॉम्बैट फॉर्मेशन में चलाने का ये हम एक्सरसाइज ऑलरेडी दिखा चुके हैं आर्म फोर्सेस हेडक्वार्टर पर, तो यानी कि क्षमता है। अब कंपोनेंट्स की बात करते हैं, जैसे कि C A T S Warrior, ये आपको दिख रहा होगा, ये है C A T S Warrior, इसमें ट्विन जेट इंजन लगा हुआ है। इसकी बड़ी इमेज मैं आपको दिखाता हूं, ये है। अब आपको लग रहा है सर ये तो एक खुद ही फाइटर जेट की तरह लग रहा है, जी हाँ ऐसा ही है, लेकिन ये फाइटर जेट नहीं है, ठीक है, ये ड्रोन है, लेकिन अटैक, अटैक कैपेसिटी है इसमें, तभी तो बताया 24 अल्फा एस ड्रोन तो ये अपने साथ रखता है, राइट। तो ये क्या-क्या काम कर सकता है, जो हमारा फाइटर जेट है उसके साथ चलेगा, साथ में एब्जॉर्ब कर सकता है एनिमी के अटैक को, साथ में टारगेट कर सकता है, है कि नहीं। Now C A T S Hunter, अब आपको दिख रहा होगा ये, ये उससे छोटा है, वॉरियर से छोटा है C A T S Hunter, ये देखिए अटैच है, राइट। तो this is another you can say U C A V drone है ये, ये रहा C A T S Hunter। अब C A T S Hunter के पास कैपेसिटी है कि ये दुश्मन के एरिया में अटैक करने के बाद वापस भी आ सकता है। और आप कहेंगे लैंड कैसे होगा सर फिर ये, अभी तो हमने अटैच करके ले गए इसको, अरे लैंड हो जाएगा पैराशूट से, ठीक है। So this is the capacity. Now eight C A T S Alpha, अब लॉइटरिंग म्यूनिशन का मतलब क्या होता है, यानी कि हवा में ही हमारे जो हथियार हैं वो तैर रहे हैं, जहां जरूरत पड़ेगी डायरेक्शन देने की उस तरफ हम डायरेक्शन दे देंगे। अल्फा, ये अल्फा ये छोटे वाले हैं, देखिए ये है अल्फा एस, तभी तो बताया था वॉरियर के पास 24 एक साथ निकालने की या बारी बारी से निकालने की क्षमता ये है, ये भी ड्रोन है C A T S Alpha। तो आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा ये टॉपिक। अब जरा इस स्टेटमेंट को देखिए, what is the name of the military exercise that would involve assets of Indian Army, Navy, Air Force and Coast Guard. बताइए कौन सा है आंसर कमेंट्स में, मैं इसको डाल दूंगा अपने इंस्टा पर भी आंसर को। Discuss the significance of H L C A T S in improving our aerial capabilities. अब पूछ रहा है डिस्कस द सिग्निफिकेंस, महत्ता क्या है एरियल कैपेबिलिटीज में। तो आई थिंक आप इस सेशन के एंड तक हैं तो आपके दिमाग में छप गई होंगी क्या कैपेबिलिटीज हैं, राइट। तो आसानी से आप कर सकते हैं। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।